Guys welcome to VIP trading official. Price action की सेकंड वीडियो है जिसमें हम जानेंगे शूटिंग स्टार एक कैंडल है। इस शूटिंग स्टार कैंडल का यूज़ करके आप प्रॉफिट को बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में किसी भी इंडिकेटर, किसी भी स्ट्रेटेजी के बारे में चर्चा नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ शूटिंग स्टार के बारे में बात करेंगे। आप में से बहुत सारे लोगों के बहुत सारे सवाल भी होंगे, तो मैं उन सारे के सारे क्वेश्चंस पे यहाँ पर बात करने वाला हूँ। आप वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आपको प्राइस एक्शन का ये जो सेकंड सीरीज़ है, सेकंड पार्ट आपको समझ में आएगा और आप बहुत अच्छे से यहाँ पे प्रॉफिट को बना पाओगे। बेसिकली आपको मेरी यहाँ पर स्क्रीन दिख रही होगी, यहाँ पर आप देखोगे कि मुझे सिर्फ और सिर्फ शूटिंग स्टार को आइडेंटिफाई करना है। अब ये शूटिंग स्टार कैसा होता है, क्या इसका काम होता है, मैं पूरा का पूरा आपको यहाँ पर गाइड करूँगा। सो, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ गाइज, ये एक पिक्चर है। बेसिकली इस पिक्चर में आप यहाँ पर दो से तीन चीज़ें देखोगे। हालांकि बहुत ज़्यादा कैंडल्स आपको यहाँ पे नज़र आ रही होंगी, लेकिन मैं आपको सबसे पहले गाइड कर दूँ कि पिछली वाली वीडियो में अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को जाके ज़रूर देखना। उसमें मैंने आपको एक हैमर स्ट्रेटजी बताई है। बेसिकली हमने प्राइस एक्शन की ये जो सीरीज़ है हैमर से ही शुरू करी थी। तो पहली वाली वीडियो में आपने हैमर को समझ लिया, सेकंड वाली वीडियो में आप यहाँ पर शूटिंग स्टार को समझने जा रहे हो। अब ये शूटिंग स्टार होता क्या है, किस तरीके से काम करता है, ये पूरी की पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। इसके साथ ही गाइस एक कैंडल होती है, उस कैंडल की एक बॉडी होती है और वहाँ पर उस बॉडी में कुछ छोटे छोटे मूवमेंट्स होते हैं और कुछ छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स टाइप के आप कह सकते हो वो होते हैं। उनको किस तरीके से समझना है उसको आप इस इमेज के माध्यम से समझ सकते हो। जैसे आपकी एक बॉडी है, जो भी आपने बॉडी आप जो भी आप कैंडल देखते हो उसके अंदर एक छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी बॉडी हो सकती है, किसी में छोटी हो सकती है, किसी में बड़ी हो सकती है। और यहाँ पर होती है एक ओपनिंग, ये आपका होता है ओपन बॉडी और यहाँ पे आपकी जो बॉडी है ये क्लोज हो गई। यहाँ पर ओपन हुई, यहाँ पर आपकी ये बॉडी क्लोज हो गई, ये बीच में आपकी बॉडी आ गई पूरी, ठीक है, दिख रही होगी आपको यहाँ पे साफ साफ। इसके साथ इसके अलावा भी यहाँ पर दो से तीन और मूवमेंट होते हैं जो हमें यहाँ पर आइडेंटिफाई करने होते हैं, क्योंकि जो ऊपर अगर डायरेक्शन में विक बनेगी तो ये आपकी होती है एक अपर शैडो और इसका जो सबसे टॉप जो पोजीशन होती है इसको हम बोलते हैं हाई, ठीक है। सबसे हाई जो प्राइस होता है वो यहाँ पे जाके जब रुकता है तो उसको हम बोलेंगे हाई, ठीक है। और अगर सबसे नीचे जाएगा तो इसको हम बोलेंगे लो, ठीक है। ये आपका लोअर शैडो है, ये आपकी अपर शैडो है। मतलब जो बॉडी है, बॉडी ये आपने बॉडी समझ ली, बॉडी के ऊपर जो विक बनेगी वो अपर शैडो बनेगी, बॉडी के नीचे की जो विक बनेगी वो लोअर शैडो बनेगी। अब इन विक के जो सबसे हाई होती है, जो सबसे लो होती है, इसको यहाँ पे समझना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जब कभी मार्केट के अंदर आप लेवल्स को ड्रॉ करते हो तब ये चीज़ें हमें कहीं ना कहीं कंसिडर करने की होती हैं। फिलहाल ये जो कंडीशन है ये बुलिश में होती है और सेम कंडीशन आपकी बियरिश मार्केट में भी अप्लाई होती है। लेकिन मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ गाइस सिर्फ और सिर्फ शूटिंग स्टार की, तो आपको आज इन सारी की सारी चीज़ों से मुक्ति मिलने वाली है, क्योंकि आपको यहाँ पर ना तो इंडिकेटर लगाना है, ना लेवल्स ड्रॉ करने हैं, ना सपोर्टर रेजिस्टेंस को ध्यान में रखना है, सिर्फ और सिर्फ आपको शूटिंग स्टार को समझना है। शूटिंग स्टार अगर आपने सही से समझ लिया तो आपकी जितनी भी ट्रेड है सारी की सारी प्रॉफिट के साथ में क्लोज होंगी, ठीक है। सो चलिए समझते हैं हम यहाँ पर किस तरीके से ये जो स्ट्रेटेजी है काम करती है। बेसिकली आप इसको एज ए स्ट्रेटेजी ही कंसिडर कर सकते हैं। सो, सबसे पहले मुझे क्या देखना है गाइज, मुझे हमेशा ये देखना है कि मुझे कैंडल पे फोकस रहना है। मुझे करेंसी से कोई मतलब नहीं है, किसी में अगर मेरे को 80% मिल रहा है, किसी में 90% मिल रहा है, क्योंकि बहुत जब हम ट्रेड करते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत ज़्यादा ख्याल आते हैं। हम हमेशा ये सोचते हैं कि शायद 90% जहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलेगा हम वहीं पे ट्रेड करें, है ना, या फिर कहीं पे आपको 80% मिल रहा है, कहीं पे आपको 75% मिल रहा है, 78 मिल रहा है। तो अगर 78, 75 अगर मिल रहा है लेकिन वहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, चाहे वो शूटिंग स्टार हो, चाहे वो हैमर हो या कोई दूसरी स्ट्रेटजी हो जो आपको अच्छे से समझ में आती है, तो डेफिनेटली आपको वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए इंस्टीड कि आप 90% और 80% जहाँ पर मार्जिन मिल रहा है उन करेंसीज में इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि हो सकता है वहाँ पे मार्केट वॉलेटाइल हो, हो सकता है वहाँ पर आपको चीज़ें समझ में ना आए। ठीक है, सो फिलहाल हम यहाँ पर करने वाले हैं शूटिंग स्टार को आइडेंटिफाई। कैसे आइडेंटिफाई करना है वो मैं पूरी की पूरी जानकारी आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। सो बेसिकली गाइज, आप शूटिंग स्टार का जो शेप है वो बहुत सिंपल है। आप इस तरीके से कहीं पर भी अगर देखते हैं तो आप इसको as a shooting star consider कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कंडीशन एक है कि ये जो शूटिंग स्टार होता है ये सिर्फ और सिर्फ बियरिश मार्केट में होता है। बुलिश में आपको ये अगर दिखता है तो उसको आप इस as a hanging man consider करेंगे, लेकिन अगर ये आपको बियरिश में दिख रहा है तो आपको ये जो है as a shooting star consider करना पड़ेगा। तो हमें हैंगिंग मैन की तो बात ही नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ हमें शूटिंग स्टार की बात करनी है। ठीक है, ठीक है, ये आपका बियरिश मार्केट है। अब इस बियरिश मार्केट में शूटिंग स्टार का काम क्या है, सबसे पहले आप ये जान लीजिए इस शूटिंग स्टार का काम क्या है। देखिए, जब भी मार्केट में कोई भी कैंडल बनती है, हमें पता नहीं है कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लोग कर रहे हैं, कब बाई कर रहे हैं, कब सेल कर रहे हैं, आपको क्या पता, क्योंकि ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में हो रही हैं। हम सिर्फ और सिर्फ जितना भी प्रोडिक्शन कर पाते हैं, जितनी भी फोरकास्ट करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ करते हैं यहाँ पर कैंडल्स के बेसिस पे। कैंडल्स अच्छी दिखेंगी, आप समझ जाओगे, ग्रीन कैंडल बनेगी, आपको पता रहेगा कि भाई बियरिश मार्केट है। अगर कहीं बुलिश मार्केट है, अगर कहीं पर रेड कैंडल दिखेंगी तो आप समझोगे कि बियरिश मार्केट है। ट्रेंड आपको साफ साफ समझ में आएगा। In the same way shooting star हमें जहां पर भी दिखेगा वहां पर हमें ट्रेड लेनी है। वो ट्रेड कहाँ होगी ये बिल्कुल मैं आपको अभी सामने बताऊंगा ही नहीं, साथ के साथ लेके दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए जानते हैं शूटिंग स्टार कहाँ पर बन रहा है। ठीक है, ओके, सो ये एक असेट है A U D C H F। यहाँ पर शूटिंग स्टार नहीं है, हालांकि यहाँ पर हैंगिंग मैन दिखाई दे रहा है, बट मैं यहाँ ट्रेड नहीं लूँगा। यहाँ पर भी मुझे नहीं दिखा, यहाँ पर भी हैंगिंग मैन है, आपको दिख रहा होगा ये प्रॉपर हैंगिंग मैन है, बट इसको मैं इग्नोर करूँगा अभी।
ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज, ये आपका एक शूटिंग स्टार है, प्रॉपर शूटिंग स्टार है, और इस शूटिंग स्टार को आप कंसिडर कर सकते हो और यहाँ पर आप ट्रेड ले सकते हो। तो यहाँ पर ट्रेड कहाँ पर लेना है, सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट ये है कि ट्रेड हमें कहाँ लेना चाहिए, तो ये पहले जानना पड़ेगा आपको। मार्केट को सही से एनालाइज करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको ट्रेड लेनी पड़ेगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपको सिर्फ और सिर्फ शूटिंग स्टार देखना है तब आपको ट्रेड लेना है। ये बहुत सिंपल और ईजीएस्ट वे बता रहा हूँ गाइस, क्योंकि प्राइस एक्शन अगर आप वैसे समझने वाले तो हो नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कैंडल्स होती हैं, हर एक कैंडल्स में एक अपना अपना नज़रिया होता है लोगों को देखने का, लेकिन रियलिटी में क्या वो वैसी है कैंडल्स या नहीं है, ये देखने वाली बात है। और प्रैक्टिकली उसको अगर आप यहाँ पे टेस्ट कर पा रहे हो तो वो ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। सो हम यहाँ पर ट्रेड लेंगे, लेकिन अभी कंडीशन यहाँ पर ट्रेड लेने वाली है नहीं, क्योंकि आप देखोगे ये हमने शूटिंग स्टार कंसिडर किया था, उसके बाद में एक दूसरी कैंडल यहाँ पर बन चुकी है, अब एक दूसरी कैंडल यहाँ पर बनना शुरू हो गई है। सो हमेशा ध्यान रखो, चाहे आप कोई भी स्ट्रेटजी अप्लाई करो, मेरी स्ट्रेटजी अप्लाई करो या किसी और की स्ट्रेटजी अप्लाई करो, आपकी जो एंट्री रहनी चाहिए वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रहनी चाहिए। मतलब अगर आप एंट्री कहीं पर भी ले रहे हो, किसी पर्टिकुलर असेट में अगर आप अपना इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, प्लीज़ प्लीज़ मेक श्योर कि जब अपॉर्चुनिटी हो तभी आप ट्रेड लो। अगर ऐसा नहीं है आप दो से तीन सेकंड लेट हो गए हो, ठीक है, आप दो से तीन सेकंड लेट हो गए हो, उसके बाद आप ट्रेड ले रहे हो फिर या फिर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो डेफिनेटली गाइस जो रिजल्ट्स हैं वो बिल्कुल अपोजिट जा सकते हैं, क्योंकि ये ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग बहुत ही रिस्की बिजनेस है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो समझनी चाहिए। तो मैं आपको बस यही बताना चाह रहा हूँ कि शूटिंग स्टार को आपको समझना है, किस तरीके से समझना है वो मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा अगर कहीं बनेगा तो, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ और सिर्फ दिखाऊंगा, मैं आपको यहाँ पर साफ-साफ बताऊंगा भी कि किस तरीके से अगर शूटिंग स्टार बनता है तो आपको ट्रेड लेनी है, ठीक है। सो कोई दूसरी करेंसी देखते हैं, या बार-बार आप एक काम कर सकते हो, आपकी जितनी भी फेवरेट असेट्स हैं या जो जहाँ पे अच्छा इन्वेस्टमेंट, जहाँ पे अच्छी आरओआई मिल रही है, तो उन असेट्स को आप एज ए बुकमार्क कर सकते हो और उसके बाद फिर आप उनको बार-बार चेकआउट कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो साफ-साफ एक शूटिंग स्टार की बहुत अच्छी कैंडल हमें यहाँ पे नज़र आ रही है, वो भी बुलिश मार्केट में। लेकिन सबसे प्रॉब्लम वाली बात यही है, मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बोला था, बुलिश मार्केट में और बियरिश मार्केट में ये आइडेंटिफाई करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप बुलिश मार्केट में आइडेंटिफाई करोगे शूटिंग स्टार और ट्रेड लोगे डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो फिर वहाँ पर दिक्कत हो जाएगी। सो अब हमें करना क्या है, अब हमें समझना क्या है, वो आप समझ लीजिए यहाँ पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है मुझे भी, और मैं भी कोशिश यही कर रहा हूँ कि आपको जल्दी से समझा दूँ। ये होती है शूटिंग स्टार की शेप, ठीक है, इस तरीके से शूटिंग स्टार मिलेगा। अगर ये शूटिंग स्टार, ये दो तरीके की मार्केट होती है, ठीक है, ये आपकी समझ लो जीरो लाइन है, ठीक है, और यहाँ पर ऊपर जितनी भी कैंडल बनेंगी ये ग्रीन कैंडल बनेंगी, मोस्ट प्रोबेबली ऐसे ही होता है। नीचे आपकी जितनी भी कैंडल बनेंगी ये डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ होंगी और ये सारी की सारी रेड कैंडल बनेंगी, ये ग्रीन कैंडल बनेगी और ये आपकी रेड कैंडल्स बनेंगी। तो अगर ये शूटिंग स्टार आपको मिल रहा है यहाँ पर बियरिश मार्केट में, मतलब यहाँ पर मिल रहा है, तो डेफिनेटली आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर इसको कंसिडर कर सकते हो और यहाँ पर आप ये देख सकते हो कि कैंडल पर ऊपर से एक फोर्स है, एक पुश है और यहाँ पे जो मार्केट है अब यहाँ से छोटा सा रिजेक्शन लेके अब डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो मैं यहाँ पे कुछ ट्रेड्स ले रहा हूँ, आप इन ट्रेड्स को देख सकते हो। मैंने कुछ यहाँ पर मल्टीपल ट्रेड्स लगाई हुई है, ठीक है। सो यहाँ पर आपको एक सिर्फ और सिर्फ सिंगल चीज़ को आइडेंटिफाई करना है, वो करना है शूटिंग स्टार को। जल्दबाजी करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट स्टेबल हो, मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, लेकिन आपको यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि आपको शूटिंग स्टार की जो शेप है उसको सही तरीके से आइडेंटिफाई करना है। प्लस आपको ये देखना है कि वो जो शूटिंग स्टार है वो वही है जो आपको चाहिए, क्योंकि जो शूटिंग स्टार है ये सेम शूटिंग स्टार आपको यहाँ पर जो बुलिश मार्केट है उसमें भी देखने को मिल सकता है। बट हमें क्या करना है, हमें बीरिश मार्केट में देखना है, हमें बीरिश मार्केट में आइडेंटिफाई करना है कि बीरिश मार्केट में कहीं पर भी शूटिंग स्टार है तब हमें ट्रेड लेना है, ठीक है। सो फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हो सारी की सारी ट्रेड्स हमारी सुपर विन के साथ में क्लोज होंगी यहाँ पर, हालांकि अभी 10 से 12 सेकंड्स बची हुई हैं। सो देखते हैं यहाँ पर इन ट्रेड्स की परफॉर्मेंस कैसी रहने वाली है and on the basis of it हम आगे और मैं एक से दो ट्रेड आपको और लेके दिखाऊंगा, ठीक है। सो आपने यहाँ पे देख लिया कि अगर आपको कहीं पर भी बियरिश मार्केट के अंदर अगर आपको शूटिंग स्टार दिख रहा है तो आप डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले सकते हो। ये सारी की सारी ट्रेड्स आपकी सुपर विन के साथ में जाएंगी। तो हालांकि आप यहाँ पे और भी ट्रेड लोगे तो वो भी आपकी विन होंगी, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं कहीं और आपको दिखाऊंगा सो that कि आपको कम से कम दो सिनेरियो समझ में आए कि इस तरीके से ये होता है, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप किसी भी कैंडल को आइडेंटिफाई करोगे तो कैंडल को आइडेंटिफाई करना ही एक बहुत बड़ा काम है। अगर आप कैंडल को सही से आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो that means कहीं ना कहीं आपके साथ दिक्कत है। देखो यहाँ पर एक शूटिंग स्टार की बहुत अच्छी शेप है, तो मैं यहाँ पर भी कुछ ट्रेड ले रहा हूँ। हालांकि ज़्यादा ट्रेड नहीं लिए मैंने, 7 ट्रेड ली हैं ये। और जो शूटिंग स्टार है ये प्रॉपर एक, एक रियलिस्टिक एग्जाम्पल है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये आपका एक शूटिंग स्टार है जहाँ पे हमने सारी की सारी ट्रेड्स ली हुई हैं। सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि ना तो आपको सपोर्ट को देखना है, ना आपको रेजिस्टेंस को देखना है, ना आपको लेवल्स को आइडेंटिफाई करने हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको शूटिंग स्टार को देखना है और आपको ट्रेड लेनी है। But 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 make sure आपको ये फाइंड आउट करना है कि वो जो शूटिंग स्टार है वो वही शूटिंग स्टार है या फिर कोई और शूटिंग स्टार है, क्योंकि कई लोग हैंगिंग मैन को शूटिंग स्टार बोलने लगेंगे, कई लोग हैमर को कुछ आइडेंटिफाई करने लगेंगे, क्योंकि ये कैंडल है। कैंडल में कभी आपको कैंडल ऐसी दिखेगी कि जिसमें छोटी सी एक पिक भी नजर आएगी, कभी एक बड़ी सी भी विक नजर आएगी, कहीं पर एक प्रॉपर नीचे कुछ भी आपको एक फ्लैट दिखेगा और ऊपर की डायरेक्शन में विक नजर आएगी। तो शूटिंग स्टार को आइडेंटिफाई करना ये बहुत मुश्किल है, इसलिए ज़्यादातर लोग कोशिश यही करते हैं कि जब कभी शूटिंग स्टार का यूज़ करते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग हमेशा ये ट्राई करते हैं कि हम कहीं ना कहीं एक छोटा सा एक इंडिकेटर लगा लें। आपने देखा होगा सारी की सारी ट्रेड हमारी सुपर प्रॉफिट के साथ में क्लोज हुई है, ठीक है। सो ये एक छोटी सी स्ट्रेटेजी दिखाई जिसमें मैंने कोशिश किया है, अपना मैंने हंड्रेड परसेंट दिया है कि आप शूटिंग स्टार को समझ पाओ। तो अगर आपको शूटिंग स्टार समझ में आ गया हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, लेकिन इसके साथ साथ अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। सो इसके साथ एक और अपडेट है आप सभी लोगों के लिए कि जब भी आप शूटिंग स्टार को ट्राई करोगे, ठीक है, शूटिंग स्टार ये इस तरीके की शेप में मिलेगा। शूटिंग स्टार को जब भी आप अप्लाई करोगे तो सबसे बेटर मैं ऑप्शन आपको बता रहा हूँ, इसके साथ आप बॉलिंगर बैंड को यूज़ करो। हालांकि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था हम कोई भी इंडिकेटर यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप इसको यूज़ करते हो तो इसका कुछ नुकसान तो है नहीं, ये आपसे कोई चार्ज तो कर नहीं रहा है। बट अगर आप बॉलिंगर बैंड यूज़ करोगे तो वहाँ पर आपको दो से तीन चीज़ें समझ में आ जाएंगी। एक तो आपको लेवल्स हैं वो समझ में आ जाएगा, दूसरा आपको एक बीच में जो मिडिल लाइन एसएमए की काम करती है वो समझ में आ जाएगा। सो, अगर आप बॉलिंगर बैंड यूज़ करोगे तो आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा कि ये जो शूटिंग स्टार है ये बेरिश मार्केट में है या बुलिश मार्केट में है। आई होप कि आप सभी लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट रह गया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं आपको बता दूंगा। So thank you so much guys for watching this video. अगर आप VIP Group में जुड़ना चाहते हो तो आपको ये ऊपर जो टेलीग्राम का आईडी है दिख रहा होगा quotex global, आप इसमें एक्सेस ले सकते हो। मैं डेली कंटिन्यूसली हम लोग वीआईपी सेशन करते हैं और बहुत अच्छा प्रॉफिट को गेन करते हैं without using any martingale. Thank you so much for watching this video. See you in the next video. Thank you.